जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये जो वीडियो है उन सभी कैंडिडेटों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है जो जून 2024 में UGC NET का एग्ज़ाम देने वाले हैं। आपका सब्जेक्ट चाहे कोई सा भी हो, हर एक कैंडिडेट के लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हम UGC NET के First paper के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम UGC NET के बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिकों पर डिस्कस करेंगे जो आपके जून 2024 में First paper में 80% प्लस का स्कोर लाने में बहुत अच्छे अच्छे खासे तरीके से मदद करेंगे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि भाई UGC NET के First paper का फिलहाल में पेपर पैटर्न क्या चल रहा है, मतलब किस Unit से कितने Question आ रहे हैं ये हम समझेंगे। इसके अलावा हम समझेंगे कि फिलहाल में पेपर का लेवल क्या चल रहा है, मतलब जून 2024 के लिए हमें किस लेवल से तैयारी करनी चाहिए। ये इन दो टॉपिकों से आपको पता चलेगा। साथ ही साथ इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि अब आप बचे हुए टाइम में किस तरीके से तैयारी करें ताकि जून 2024 में आपके First paper में कम से कम 40 Question ठीक हो। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनका First paper की वजह से नेट क्वालिफाई नहीं हो पाया, First paper की वजह से जेआरएफ क्वालिफाई नहीं हो पाया, First paper को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान है। सब्जेक्ट में उनका बहुत गजब का स्कोर होता है, लेकिन First paper की वजह से उनका ना तो नेट क्वालिफाई हो पाता ना जेआरएफ क्वालिफाई हो पाता। ओवरऑल First paper को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रणनीति के बारे में। यदि आप इस रणनीति के साथ तैयारी करते हो तो 100% हर हाल में आप जून 2024 में First paper में 40 प्लस Question ठीक करोगे। ठीक है, तो अब हम अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और स्टेप बाय स्टेप हम सभी चीज़ों को समझते हुए चलते हैं। मैं अजय शर्मा, ज्योग्राफी से मेरा लगातार तीन बार जेआरएफ क्वालिफाई है। पिछले तीन साल से मैं इसी प्लेटफॉर्म पर नेट के First paper और ज्योग्राफी की तैयारी करवा रहा हूँ। दिसंबर 2023 में जो UGC NET का एग्जाम हुआ था उसके लिए हमारे इसी प्लेटफॉर्म पर नेट के First paper का गारंटी बैच चला था, जिसका रिजल्ट कुछ इस तरीके से है। भाई हमारा जो First paper का बैच था, गारंटी बैच था, इसमें टोटल दो ऐसे कैंडिडेट थे, अदिति और हिमेश, जिनके First paper में 45 Question ठीक थे, मतलब 90 नंबर आए थे। रितु अग्रवाल, रवि, सोनाली, स्वीटी और निर्मल, ये टोटली कुल मिलाकर पांच ऐसे कैंडिडेट थे जिनके First paper में चौवालीस Question ठीक हुए थे, मतलब अट्ठासी नंबर आए थे। इसके अलावा अनीता त्रिपाठी है, भू भूपेश मेहता है और प्रगति, ये तीन ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके First paper में तैंतालीस Question ठीक हुए थे, मतलब छियासी नंबर आए थे। ठीक है, यदि मैं ओवरऑल स्कोर की बात करूं हमारे इस First paper के गारंटी बैच की, भाई छियासी नंबर प्लस का स्कोर करने वाले कैंडिडेटों की संख्या ग्यारह थी, चौरासी नंबर लाने वाले कैंडिडेटों की संख्या सात थी, बयासी नंबर लाने वाले कैंडिडेटों की संख्या छह थी, अस्सी नंबर लाने वाले कैंडिडेटों की संख्या आठ थी और सत्तर से ज़्यादा नंबर लाने वाले कैंडिडेटों की टोटल संख्या दो सौ प्लस थी।
ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ कि भाई हम किस तरीके से तैयारी करें ताकि हमारा स्कोर भी बिल्कुल इन दोनों की तरह हो, लगभग 45 क्वेश्चन ठीक हो हमारे, हमारे भी 90 नंबर आए, ताकि हम टॉप रैंक पर शामिल होकर जेआरएफ क्वालिफाई करें। तो अब हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। देखो, पेपर पैटर्न और पेपर लेवल को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप जून 2024 में एग्जाम देने वाले हो तो आपको पता होना चाहिए कि फ़िलहाल में पेपर पैटर्न क्या है, मतलब किस यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, इसका आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। आपको पेपर के लेवल का पता होना चाहिए कि पेपर किस लेवल का आ रहा है, मतलब आपको तैयारी किस लेवल पर करनी चाहिए। ठीक है, जून 2024 के लिए आपको बहुत ज़्यादा डीपली तरीके से तैयारी करनी चाहिए या फिर एवरेज तरीके से तैयारी करनी चाहिए, ये आपको पता चलता है पेपर लेवल के द्वारा। ठीक है, तो इन दोनों टॉपिकों के ऊपर हम बहुत तरीके से यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा प्यारे साथियों, जून 2024 में जो UGC NET का एग्जाम होने वाला है उसके लिए यहाँ पर नेट के First paper का गारंटी बैच शुरू हो चुका है। और इस गारंटी बैच का टारगेट है कि भाई हमें कैसे भी करके First paper में 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना है, मतलब हमें 80% प्लस का स्कोर करना है। ठीक है, और इस बैच में हम पेपर लेवल को, पेपर पैटर्न को, इन सभी को बहुत अच्छे तरीके से ध्यान में रखते हुए कंप्लीट तैयारी करते हैं। तो अब हम स्टेप बाय स्टेप एक एक समझते हुए चलते हैं। भाई लोगों, सबसे पहले हम पेपर पैटर्न को समझते हैं। जून 2023 में जो एग्जाम हुए थे उसमें टोटल First paper के 18 पेपर हुए थे। अभी दिसंबर में टोटल 14 पेपर हुए, तो टोटली कुल मिलाकर First paper के दो बार में 32 पेपर हो गए। इन 32 पेपरों के बेस पर हम पेपर पैटर्न को समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सी यूनिट से कितने क्वेश्चन आए हैं। भाई लोगों, लॉजिकल रीजनिंग से लगभग 7-8 क्वेश्चन आ रहे हैं, रिसर्च एप्टीट्यूड से लगभग 6-7 क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं यदि टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करूं तो यहाँ से लगभग 5-6 क्वेश्चन आ रहे हैं। हायर एजुकेशन से 3-4 क्वेश्चन आते हैं, कम्युनिकेशन से 3-4 क्वेश्चन आ रहे हैं, ईवीएस से लगभग 5 क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ शिफ्ट सीजन में 4 क्वेश्चन भी थे तो कुछ में 6 क्वेश्चन भी थे। आईसीटी से लगभग 5 क्वेश्चन आ रहे हैं, रीजनिंग के 2-3 क्वेश्चन आते हैं, मैथ के 2-3 क्वेश्चन है, डीआई के 5 क्वेश्चन है, रीजनिंग आरसी के 5 क्वेश्चन है, और करंट अफेयर की बात की जाए तो उसके 1 से लेकर 3 के बीच में क्वेश्चन आते हैं, वो लेकिन किससे संबंधित होते हैं, ईवीएस या आईसीटी से संबंधित होते हैं, इसलिए हमने करंट अफेयर को अलग से नहीं इंक्लूड किया है। तो ये है फिलहाल का पेपर पैटर्न। अब इसमें आपको ध्यान रखना है कि भाई सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कौन सी यूनिटों से आ रहे हैं, मतलब आपको उनको किसी भी हाल में नहीं छोड़ना चाहिए। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो लॉजिकल रीजनिंग को छोड़ देते हैं, यार ये समझ में नहीं आता, भाई आपने 7-8 क्वेश्चनों का कंटेंट छोड़ दिया। ठीक है, तो ये है फिलहाल का पेपर पैटर्न। आपको इसी पेपर पैटर्न को समझते हुए आगे तैयारी करनी है। और भाई लोगों, ये जो हमारा गारंटी बैच है, इसमें ये जो टोटली कुल मिलाकर 11 यूनिट है, इनको हम बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ेंगे, बिल्कुल डीपली तरीके से पढ़ेंगे, क्योंकि हम बहुत ही नेक्स्ट लेवल पर तैयारी करेंगे। हमें बिना रिस्क के साथ तैयारी करनी है। हमें हर हाल में जून 2024 में First paper में 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना है।
अब हम एक बार पेपर के लेवल को समझते हैं कि फिलहाल भी पेपर का लेवल क्या चल रहा है। भाई लोगों, यदि हम पेपर के लेवल की बात करें तो देखो क्वेश्चन कुछ यूनिट है जहाँ से केवल अंडरस्टैंडिंग टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जैसे टीचिंग एप्टीट्यूड है, रिसर्च एप्टीट्यूड है, कम्युनिकेशन है, लॉजिकल रीजनिंग है। यहाँ से केवल वो क्वेश्चन आते हैं जो अंडरस्टैंडिंग टाइप के हैं, जो कंसेप्ट बेस के हैं। इसके अलावा हम बात करें जैसे आईसीटी है, ईवीएस है, हायर एजुकेशन है, यहाँ से मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, मतलब वो क्वेश्चन आते हैं जो रटने के टाइप के होते हैं। इसके अलावा जैसे रीजनिंग हुआ, मैथ हुआ, डीआई हुआ, आरसी हुआ, यहाँ से प्रैक्टिस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन बहुत डीपली तरीके से बनते हैं, पेपर बहुत ही ज़्यादा डीपली बनता है। यदि मैं एवरेज पेपर के लेवल की बात करूँ तो प्यारे साथियों मॉडरेट टू टफ लेवल का पेपर आ रहा है फिलहाल में, ठीक है। अब ये जो हमारा गारंटी बैच शुरू हो रहा है जून 2024 के लिए First paper का, भाई लोगों हमें इसमें हर हाल में टारगेट लेना है कि हमें 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना है। 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करने के लिए हम बिल्कुल टफ लेवल का टारगेट लेकर तैयारी करेंगे। भाई लोगों दिसंबर 2023 वाला जो गारंटी बैच था उसमें हमने टारगेट लिया था कि पेपर बहुत ज़्यादा टफ आएगा और हमने बहुत ज़्यादा टफ पेपर को मानकर और हमने बहुत डीपली तरीके से तैयारी की थी, जिसकी वजह से देख सकते हो कितना गजब का स्कोर हुआ है। बिल्कुल सेम उसी पैटर्न पर हम अब की बार भी टारगेट ले रहे हैं कि भाई जून 2024 में जो First paper होगा बहुत टफ लेवल का आएगा, इसलिए हम यहाँ पर बहुत ही डीपली तरीके से तैयारी करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम 40 क्वेश्चन प्लस ठीक करने के टारगेट के साथ बहुत ही डीपली तरीके से तैयारी करेंगे ताकि पेपर टफ भी आए तो भी हमारा बहुत अच्छा स्कोर हो जाए। अब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक पर जो है कंटेंट, जहाँ से क्वेश्चन बनता है जिसके साथ आप मेहनत करते हो। भाई कंटेंट दो तरीके का होता है, एक तो वो कंटेंट होता है जहाँ से क्वेश्चन बनता ही नहीं, भाई कितना ही पढ़ लो कोई मतलब नहीं है। एक वो कंटेंट जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो उसको आप जितना ज्यादा पढ़ोगे ना आपका स्कोर उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है। भाई आपको पता है कि इन 100 क्वेश्चनों से पूरा पेपर आने वाला है, या आपको पता है कि इन 500 पेजों से पूरा पूरा पेपर आएगा, तो भाई लोगों आप यदि उन 500 पेपरों को जितना ज्यादा पढ़ोगे ना आपका स्कोर उतना ही बढ़ा बढ़ेगा। और आप एक साइड 1000 पेज पढ़ रहे हो लेकिन आपको पता ही नहीं कि यहाँ से क्वेश्चन भी आएगा या नहीं आएगा, या फिर वहाँ से क्वेश्चन ही नहीं आ रहा है, तो भाई लोगों फिर आप चाहे 10,000 पेज पढ़ लो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। और 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना बहुत टफ नहीं है, आप यदि सिस्टमेटिक तरीके से सही कंटेंट के साथ मेहनत करते हो तो बिल्कुल आसानी से आप First paper में 40 प्लस क्वेश्चन ठीक कर सकते हो, बिल्कुल आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पर इस गारंटी बैच में मैं जो आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाने वाले हैं First paper का, उसके बारे में हम एक बार यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। देखो प्यारे साथियों, हमने क्या किया है, देखो, एक तो हमारा हर बार अपडेट कंटेंट रहता है। यदि आपने दिसंबर 2023 में हमारा कंटेंट देखा होगा और अब जून 2024 वाला कंटेंट देखोगे बिल्कुल अलग है, ठीक है, क्योंकि हम हर बार नया कंटेंट तैयार करते हैं, क्योंकि जो पेपर पैटर्न और पेपर लेवल वो हर बार बदलता जा रहा है, तो हम हर बार नए सिरे से बिल्कुल जीरो लेवल से नया कंटेंट तैयार करते हैं। तो हमने क्या किया, देखो कुछ बुक हैं जैसे केवीएस मदान है, अरिहंत की बुक है, ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन की बुक है, दृष्टि की बुक है, ये चार गाइड हैं UGC NET के First paper की, हमने इनको शामिल किया है। इसके अलावा फिलहाल में सबसे ज़्यादा Question आ रहे हैं इग्नू यूनिवर्सिटी के जो नोट्स हैं ना, वहाँ से सबसे ज़्यादा Question आ रहे हैं First paper में। जैसे आप देखोगे टीचिंग एप्टीट्यूड के यहाँ से आ रहे हैं, आई, ठीक है, इसके अलावा रिसर्च एप्टीट्यूड का यहाँ से आ रहा है, लॉजिकल रीजनिंग का यहाँ से आ रहा है, कम्युनिकेशन का यहाँ से आ रहा है। तो हमने क्या किया, अब की बार सेपरेट तरीके से इग्नू यूनिवर्सिटी के जो नोट्स हैं, जिसमें हमने उन टॉपिकों को सेलेक्ट किया जो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो यहाँ पर हम जो ये गारंटी बैच का कंटेंट तैयार कर रहे हैं, इसमें इग्नू यूनिवर्सिटी के नोट्सों को तैयार शामिल कर रहे हैं अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसके अलावा हमने अब की बार ऑथेंटिक किताबें और ली हैं यूनिट वाइज तरीके से, क्योंकि पेपर बहुत डीपली आ रहा है, बिल्कुल पता नहीं पेपर कहाँ से आ जाता है। लगभग 80% पेपर होता है जो अकॉर्डिंग टू सिलेबस आता है और 20% पेपर होता है जो आउट ऑफ सिलेबस आता है। हमें 40 प्लस Question ठीक करना है, इसलिए हमें कंप्लीट सिलेबस तो करना ही करना है, लेकिन हमें उन टॉपिकों को भी बहुत गजब तरीके से तैयार करना है जो आउट ऑफ सिलेबस हैं और जहां से Question आते हैं, ठीक है। तो बहुत ही डीपली तरीके से तैयारी करने के लिए हमने क्या किया, आपकी बात यूनिट वाइज तरीके से बुक लिया। जैसे लॉजिकल रीजनिंग की बात की जाए, यहाँ से 7-8 Question आते हैं, तो हमने भारतीय तर्कशास्त्र की जो बी ए एम ए में किताब चलती है वो ली है, और वहां से हम लॉजिकल रीजनिंग में जो इंडियन लॉजिक है, जो भारतीय तर्कशास्त्र है, वो तैयार कर रहे हैं। इसके अलावा टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए हमने बी एड की किताबें ली है जो बी एड में चलती हैं, वहां से Question बनते हैं। इसके अलावा हमने ओपन यूनिवर्सिटी के नोट्स लिए, वहां से Question बनता है। रिसर्च एप्टीट्यूड के लिए जो रिसर्च मेथडोलॉजी पीएचडी में चलता है वो हमने यहाँ पर काम लिया है, ठीक है। इसके अलावा इग्नू के नोट्स लिए हमने काम, ईवीएस आईसीटी के लिए हमने सेपरेट सेपरेट तरीके से किताब ली है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कंटेंट मिलेगा बिल्कुल 100% ऑथेंटिक मिलेगा, बहुत डीपली तरीके से मिलेगा और बिल्कुल 100% एग्जाम ओरिएंटेड मिलेगा, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। भाई हम टारगेट लेयर के रीजनिंग मैथ डीआई फिलहाल में एसएससी सीजीएल के लेवल का आ रहे हैं, तो हम यहाँ पर रीजनिंग मैथ डीआई के ऊपर बहुत स्पेशली तरीके से फोकस रखेंगे, क्योंकि देखो रीजनिंग मैथ डीआई ये एक ऐसा पोर्शन है जहां से लगभग 10 Question आते हैं और यहाँ पर आप 10 के 10 Question ठीक कर सकते हो यदि आप सही ढंग से प्रैक्टिस करते हो और एक बार सही ढंग से समझ लेते हो तो। आज 98% कैंडिडेटों के लिए जो आर्ट्स हैं, रीजनिंग मैथ डीआई एक बहुत बड़ी महाभारत है उनके लिए। उनको लगता है कि भाई यहाँ पर तो हमारा कोई काम नहीं हो पाएगा, रीजनिंग मैथ डीआई तो हमारे बिल्कुल काम की नहीं है, हम बिल्कुल क्वेश्चन ठीक नहीं कर पाएंगे। लेकिन ध्यान रखना प्यारे साथियों, रीजनिंग मैथ डीआई एक ऐसा पोर्शन है, यदि आप इसको एक बार सही ढंग से समझ लेते हो, सही ढंग के क्वेश्चनों के साथ प्रैक्टिस कर लेते हो, तो आप भी यहाँ पर बिल्कुल 100% 10 के 10 क्वेश्चन ठीक करके आओगे, ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। क्योंकि जिन लोगों के 40 प्लस क्वेश्चन ठीक होते हैं या 35 प्लस क्वेश्चन ठीक होते हैं ना प्यारे साथियों, उनके रीजनिंग मैथ डीआई में सभी के सभी क्वेश्चन ठीक होते हैं और ये बिल्कुल पॉसिबल है। बस उसके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आप इनको एक बार सही ढंग से समझो, रीजनिंग मैथ डीआई को बिल्कुल बेसिक से समझो, ठीक है, और अपने एग्जाम लेवल के अकॉर्डिंग समझो, ठीक है, और सही लेवल के क्वेश्चनों के साथ प्रैक्टिस करो, आपका 100% यहाँ पर बहुत गजब का स्कोर होगा। तो यहाँ पर रीजनिंग मैथ डीआई के ऊपर हमारा बहुत ही स्पेशली तरीके से फोकस है। तो ये हम सीजीएल के लेवल से तैयार करेंगे, आरसी या जो हम यूपीएससी या क्लैट के एग्जाम के लेवल से तैयार करेंगे, ताकि आप हमारा आरसी 100% तरीके से ठीक हो जाए। इसके अलावा जो हम ये नोट्स तैयार करें, इसमें हम प्यारे साथियों जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2022 में UGC NET के First paper के जितने भी पेपर हुए, 2023 में जितने भी पेपर हुए, उन सभी पेपरों के टॉपिकों को हम शामिल कर रहे हैं, ठीक है भाई। दो साल में जितने भी First paper हुए ना, उनके उन टॉपिकों को हम शामिल कर रहे हैं जिन टॉपिकों से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और जिन टॉपिकों से लगता है कि आगे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो उन टॉपिकों को भी हमने यहाँ पर शामिल किया, क्योंकि हमें बिना रिस्क के साथ तैयारी करनी है। हमें हर हाल में जून 2024 में JRF चाहिए, First paper में 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना है। तो हमारा ये जो कंटेंट वो इन सभी के कंटेंट को, इन सभी को मिलाकर तैयार किया हुआ है। तो आप समझ ही चुके होंगे कि यहाँ पर इस गारंटी बैच में जो आपको कंटेंट मिलेगा वो ओवरऑल आपको सभी कंटेंट का निचोड़ मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में हम आगे डिस्कस करते हैं भाई लोगों, यहाँ पर हम पेपर पैटर्न, पेपर लेवल के ऊपर बहुत स्पेशली फोकस रखते हैं। जो कंटेंट मिलेगा 100% एग्जाम ओरिएंटेड मिलेगा, बिल्कुल सिलेक्टेड कंटेंट मिलेगा, बिल्कुल स्मार्ट कंटेंट मिलेगा। स्मार्ट कंटेंट वो कंटेंट होता है जिसमें कंटेंट बहुत ज़्यादा नहीं होता, सिलेक्टेड होता है, लेकिन वहां से क्वेश्चन बनते हैं। भाई आप टीचिंग एप्टीट्यूड की मार्केट में पाँच सात किताब ले सकते हो, रिसर्च एप्टीट्यूड की ले लो पाँच सात, आईसीटी की पाँच सात ले लो, ईवीएस की पाँच सात ले लो, ढेर सारे रीजनिंग मैथ के क्वेश्चन ले लो, सभी के सभी अपने अकॉर्डिंग भी हैं। लेकिन जरूरी नहीं है कि वहां से क्वेश्चन ही बने। भाई बहुत अच्छा स्कोर करने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा पढ़ो। ज़्यादातर कैंडिडेटों का जिनका बहुत अच्छा स्कोर होता है ना, वो बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ते, लेकिन वो जो पढ़ते हैं ना वो सिलेक्टेड पढ़ते हैं, वो स्मार्ट कंटेंट पढ़ते हैं, वो एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट पढ़ते हैं, वो ऐसा कंटेंट पढ़ते हैं जहां से क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर इस गारंटी बैच में आपको ऐसा कंटेंट बना प्रोवाइड करवाया जाएगा जहां से 100% क्वेश्चन मिलेंगे।
टारगेट है कि हर हाल में 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना है। बैच के बाद भाई लोगों एक भी किताब खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, ये मेरे कॉलिंग नंबर है। कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, कभी कॉल करो, कभी मैसेज करो प्यारे साथियों, हर टाइम आपकी मेरे खुद के द्वारा हंड्रेड परसेंट तरीके से हेल्प की जाएगी। भाई मैं ये समझो ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई सेवन केवल और केवल आपके लिए हूँ, ठीक है। मेरा कोई दूसरा एग्जाम का टारगेट नहीं होता कि मैं किसी दूसरे एग्जाम के लिए क्लास ले रहा हूँ कोई और, भाई हमारा तो टारगेट केवल जेआरएफ रहता है। तो ये जो मेरे कॉलिंग नंबर है और ये जो मेरे व्हाट्सअप नंबर है केवल आपके लिए, बैच लेने के बाद कभी भी डाउट हो, कभी भी कोई कंफ्यूजन हो, कभी कॉल करो प्यारे साथियों। और मेरी उन सभी कैंडिडेटों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, जो कैंडिडेट अब कमेंट सेशन में कमेंट करेंगे कि सर हमें बैच चाहिए, आपका बैच कैसे ले, बैच का प्राइस क्या है, भाई लोगों हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेशन में कमेंट मत करो, डायरेक्टली ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, ये मेरे कॉलिंग नंबर है, यहाँ पर कॉन्टैक्ट करो और तुरंत बैच ज्वाइन करो, क्योंकि सबसे कम फीस में हम सबसे बेस्ट कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड करवाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको रेगुलर लाइव क्लास मिलेगी, बाद में वही क्लास आपको रिकॉर्डेड मिलेगी जिसको कभी कितनी बार भी देख सकते हो। हर क्लास का पीडीएफ मिलेगा, प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेंगे, करंट अफेयर प्रोवाइड करवाया जाएगा, संडे टू संडे आपके यूनिट वाइज तरीके से टेस्ट करवाए जाएंगे, ठीक है। और ये जो टेस्ट है आपकी बहुत अच्छे खासे तरीके से मदद करेंगे आपकी तैयारी की परख करने के लिए, साथ ही साथ में आपको बहुत अच्छे लेवल तक पहुंचाने के लिए। बैच प्योर हिंदी मीडियम में है, हर एक कीवर्ड का, हर एक कीवर्ड का बहुत ही स्पेशली तरीके से ध्यान में रखा जाएगा, हर एक कीवर्ड का अर्थ बताया जाएगा, उस कीवर्ड को सेंटेंस में अप्लाई करके समझाया जाएगा, ताकि एग्जाम में आपको कीवर्ड समझने की और क्वेश्चन लैंग्वेज समझने की कोई प्रॉब्लम नहीं आए। चार्जेस के बारे में बात करें तो प्यारे साथियों बिल्कुल नॉमिनल सा चार्ज है। जून के लिए चौदह सौ रुपये, एक साल की वैलिडिटी के लिए अट्ठारह सौ रुपये, जिसमें आपका दो बार कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा। और यदि आप लाइफ टाइम के लिए लेते हो तो इक्कीस सौ रुपये, जिसमें आपका हर बार एग्जाम से पहले कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों। फिर मिलते हैं हम इसी तरीके से एक दूसरे बहुत ही बेहतरीन वीडियो के साथ, जो आपको आपके सपने तक पहुंचाने में आपकी बहुत बहुत मदद करेगा।